हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छा काम कर रहे होंगे। तो आज के सेकंड पोस्ट कार्ड में हम लोग मैं हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि जो communication और English language के बीच में जो मिथ है उसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। और डेली बोलचाल की भाषा में हम लोग अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं और हमारे अंदर मिथ बैठ जाती है कि communication की एक लिमिटेड बिलीफ्स है, जैसे कि टोटल पाँच वे में हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे मुझे English नहीं आती है, I don't have good English, तो मैं communication के लिए बना ही नहीं हूँ। फिर जाके मैं तो ज़्यादा बोल ही नहीं सकता हूँ, I am an introvert, मैं extrovert नहीं हूँ। फिर एक और बिलीफ्स रहेगी, जैसे मैं जन्म से बातचीत करने के लिए ही बना नहीं हूँ, I am shy, मैं कैसे बातचीत करूँ, I am not born communicator. And fourth limited beliefs है जैसे हम लोगों की कि I don't have a good voice, हम लोग की आवाज़ अच्छी नहीं है। देखो उनकी आवाज़ इतनी अच्छी है तो वो इतने अच्छा बोल पा रहे हैं, मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है तो मैं कैसे बोल पाऊँ। बट आपको ये समझना पड़ेगा कि जो फोर्थ बिलीफ्स है इसके बारे में, फिफ्थ लिमिटेड बिलीफ्स है कि it's all about speaking. हम लोग ये सोचते हैं कि जो ज़्यादा बोलता है उसका communication skill अच्छा है, बट ऐसा नहीं होता मेरे दोस्त। आपको इन सारी बातों पे अवकलन करना पड़ेगा जाके। जैसे कि फर्स्ट टॉपिक पे हम आते हैं कि फर्स्ट जो लिमिटेड बिलीव है अपना communication के बारे में कि अगर मैं English language नहीं जानता हूं आजकल के टाइम पे तो मेरी communication skill अच्छी नहीं है और मैं किसी भी कंपनी में दस लोगों के बीच मैं अपने आप को सस्टेन नहीं कर पाऊंगा और बोल नहीं पाऊंगा, अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाऊंगा। बट मेरे दोस्त, आपको ये समझना होगा कि English एक भाषा है, English is just a language, but communication जो है ना वो एक आर्ट है। और English एक भाषा है जो सीखी जा सकती है और बट communication ना लर्नेबल स्किल है जिसे हम सीख सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं। एंड जो है ना communication is all about your body language. हमारी बॉडी लैंग्वेज क्या है, बात करने के टाइम पे हमारा जो टोन है कॉन्फिडेंट है या नहीं है, ये communication का पार्ट होता है। एंड हम कितने अच्छे तरीके से लोगों को सुन रहे हैं, और जितने अच्छे तरीके से हम लोगों को सुनेंगे ना उतने अच्छे तरीके से एक्सप्रेस भी कर पाएंगे, उतने अच्छे तरीके से जवाब भी दे पाएंगे लोगों को, और उतने ही अच्छे तरीके से हम लोगों को एंगेज कर पाएंगे, अपनी तरफ खींच पाएंगे। तो यही दो चीजें communication है। Communication ये नहीं कि हमें English नहीं आती तो मैं बात नहीं कर पाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है।
सपोज एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम दो अलग-अलग पीपल का एग्जाम्पल लेते हैं। एक इंसान है जो कि आपके सामने खड़े होकर कॉन्फिडेंटली बात कर रहा है और लोगों की आँखों में देखते हुए बात कर रहा है, बट उसकी इंग्लिश टूटी फूटी है थोड़ी सी। एंड दूसरा इंसान है कि वो इंसान फ्लुएंटली इंग्लिश बोल रहा है, बट उसका जो बॉडी पोस्चर है, बॉडी लैंग्वेज है, लोगों को भा नहीं रहा है, अनइंटरेस्टेड है जाके। एंड वो लोगों के बीच में सिर्फ इंग्लिश बोलने के लिए आया और लोग क्या सुनना चाहते हैं, क्या समझना चाहते हैं, वो बिना सोचे समझे बोला जा रहा है। तो आप किस टाइप के लोगों को पसंद करोगे? Of course first type, first person को पसंद करोगे जो कि कॉन्फिडेंटली आपके सामने खड़ा है और लोगों की आँखों में देख के बातें कर रहा है और क्या लोग सुनना चाहते हैं और क्या हम डिलीवर करना चाहते हैं लोगों के बीच में, लोग उन बातों को समझ रहे हैं, भले ही टूटी फूटी लैंग्वेज में समझ रहे हैं लेकिन समझ रहे हैं। तो इस पार्ट से कंक्लूजन ये निकलता है कि अगर हमें इंग्लिश नहीं आती है तो हमें डरने की जरूरत नहीं है। It is a part of body language, it is a part of listening skill, it is a part of how we are engaging the people of our surroundings. So second myth जो है कि मैं एक्सट्रोवर्ट नहीं हूँ, मैं introvert हूँ, तो मैं बातें कैसे कर सकता हूँ लोगों के बीच में। तो दो, मेरे दोस्त, इस पे भी आपको समझना पड़ेगा। जो आप सोच रहे हैं कि I am not an extrovert, I am introvert, मेरे पास अच्छी communication नहीं है, मेरे पास अच्छी communication skill नहीं तो मैं बात नहीं कर सकता हूँ। बट आपको यही समझना पड़ेगा कि you do not need to be an outgoing person to have good communication skill. Good communication skill ना कोई जरूरी नहीं कि आउटगोइंग पर्सन बनने की जरूरत है, बहुत बड़े पर्सन बनने की जरूरत है तभी हम अच्छ-, दस लोगों के बीच में बातचीत कर सकते हैं। यार अपने शब्दों से हम लोगों को इम्प्रेस कर सकते हैं। अभी के टाइम पर आप एग्जाम्पल देख सकते हो, खान सर का एग्जाम्पल, कितने अच्छे तरीके से लोगों को एंगेज कर रहे हैं। हमारे भले ही उनकी जो लैंग्वेज है, क्या वो English language है? नहीं है, वो हमारे रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाते हैं, जैसा स्टूडेंट समझ सके। और आजकल के स्टूडेंट जो रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाई होती है उसको समझ सकते हैं जाके ईजिली। तो ये बात समझनी पड़ेगी। फिर दूसरा मिथ है कि अगर आप introvert होते हैं, ठीक है, इफ यू आर introvert, अगर मैं introvert हूँ तो मैं कम बोलना पसंद करूँगा, बट कम बोलने के साथ साथ अगर हम prioritise speaking for less time करते हैं तो हमारा जो शब्द है, जो भी शब्द हमारी वाणी से निकलेगी वो इम्पैक्टफुल होनी चाहिए एंड कॉन्शियस होनी चाहिए, डायरेक्ट होनी चाहिए और पॉइंट टू पॉइंट हमारी बातें होनी चाहिए। ये introvert होने का एडवांटेज होता है जाके कि जब भी हम बोलते हैं इम्पैक्टफुल बोलते हैं जाके, वर्ड टू वर्ड बोलते हैं, डायरेक्ट बोलते हैं। बट एक extrovert बंदा अगर आता है आपके पास तो extrovert person क्या करता है, sometimes the more people talk the less everyone around them understands. Extrovert people बाचाल के जैसा बोलते ही जाता है, बोलते जाता है, बिना कोई टॉपिक के, बिना मुद्दे के बोलते जाता है अपना इंप्रेशन जमाने के लिए। बट उसमें डिसएडवांटेज क्या होता है कि हमारे जो सराउंडिंग्स होते हैं ना, कुछ ही पीपल समझ पाते हैं इन सब बातों को। तो दो मेरे दोस्त, इन सब बातों का ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर do not mistake quantity of speech for quality of speech. अगर हम ज्यादा स्पीच डिलीवर करना चाहेंगे तो डेफिनेटली जो क्वालिटी ऑफ मैसेज रहेगा वो डिग्रेड होगा, डिक्रीज होगा। तो इन सब बातों का ध्यान रखना पड़ेगा और आपके माइंड से ये दि-, अ, हटाना पड़ेगा मिथ कि मैं extrovert नहीं हूं तो मैं बात नहीं कर सकता हूं। सो, फिर हम थर्ड पॉइंट पे आते हैं कि I am not born a communicator. मैं बातचीत करने के लिए बना ही नहीं हूं, मैं कैसे बात कर सकता हूं। ये तीसरा मिथ हमारे माइंड में आती है मेरे दोस्त। तो फिर आपको ये ध्यान देना पड़ेगा मेरे दोस्त कि there is difference between skills and talent. जो भी हम जन्म, अ, से, टैलेंट क्या है जो कि हम जन्म से पाते हैं। Talent is what you are born with. जन्म के साथ जो चीज पाते हो टैलेंट है। बट स्किल एक ऐसी चीज है जिसे कि हम डेवलप कर सकते हैं हमारे ग्रोइंग के साथ में। और communication skill is also a learnable skill जिससे हम सीख सकते हैं और समय के साथ साथ हम इसे डेवलप कर सकते हैं। तो स्किल और वर्सेज में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा मेरे दोस्त। सेकंड पॉइंट पर आते कि जो false belief that some people are just born to be a great communicator. हम लोग ये सोचते हैं यार अगर कोई बोल रहा है, कोई दस लोगों के बीच में, लाखों लोगों के बीच में बोलता है ना, एड्रेस करता है ना, तो हम ये सोचते हैं यार वो तो जन्म से ही इसी के लिए बना है, इसलिए वो कर पा रहा है और मैं नहीं कर पा रहा हूँ। आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, मोदी जी इतने अच्छे कम्युनिकेटर है, वो भी सीखे हैं। तो फिर आपको ये समझना पड़ेगा कि communication is a skill that need to be practised. ये प्रैक्टिस के साथ साथ डेवलप की जा सकती है और कौन-कौन से टूल की आवश्यकता होती है इसमें। You need to be aware of that tools कि हम लोगों को कैसे एंगेज कर सकते हैं, जो कि हम आगे के podcast में ये सब डिस्कस भी करेंगे, कैसे हम पीपल्स को एंगेज कर सकते हैं, अपने सराउंडिंग्स को एंगेज कर सकते हैं अपनी शब्दों के पावर से। और इसके लिए आपको राइट गाइडेंस की जरूरत होगी एक बढ़िया कम्युनिकेटर बनने के लिए, बिकॉज ये एक लर्नेबल स्किल है जो कि समय के साथ साथ सीखी जा सकती है। इसके साथ साथ हम हमारी माइंड में जो फोर्थ मिथ चलती है कि यार मेरी आवाज ही सही नहीं है, I don't have a good voice, तो मैं कैसे बातचीत कर सकता हूँ, लोगों, लाखों लोगों को कैसे एड्रेस कर सकता हूँ। तो फिर आपको ये सोचना पड़ेगा कि ये चीज ना ओनली मैं, हम लोग नोटिस करते हैं, ओनली वी नोटिस दैट कि we are of ten the only people who notice the quality of our voice. बाकी लोग शब्दों की पावर पे भरोसा करते हैं, जो हम बोल रहे हैं, डिलीवर कर रहे हैं, उससे क्या समाज में मैसेज जा रहा है उस पे फोकस करते हैं, ना कि हमारे वॉइस पे। और वॉइस, वॉइस जो होता है, your voice communicates if you are comfortable, nervous, at ease और स्कार्ड। तो फिर ये प्रॉब्लम्स आती है जाके, उससे वॉइस का प्रॉब्लम्स आता है। अगर हम नर्वस होते हैं, डरे हुए होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं, तो उससे वॉइस चेंज होता है। और ये भी ध्यान रखना चाहिए कि it is ever changing, इसे भी हम चेंज कर सकते हैं अगर वॉइस सही नहीं है तो। और ये पॉइंट हमारे माइंड में होना ही नहीं चाहिए। There is no point being concerned with it कि मेरी वॉइस सही नहीं है तो मैं बात नहीं कर पाऊंगा, ऐसे वैसे समथिंग, ठीक है। और फिर पांचवें बिलीफ्स पे हम लोग आते हैं, पांचवें मिथ पे, कि communication जो होता है it is all about speaking. अगर हम कम बोल पा रहे हैं तो हमारी communication skill अच्छी नहीं है। बट मेरे दोस्त, आपको ये समझना होगा कि it is more about listening. जितना ज्यादा ही आप बेहतर तरीके से सुनोगे सामने वालों को, उतना अच्छा ही सामने वाले के मैसेज को समझ पाओगे और उस मैसेज के अकॉर्डिंग आप रिस्पॉन्स दे पाओगे। तो मेरे दोस्त, ये समझना पड़ेगा कि only if we listen better we can speak better. अगर हम अच्छे से सुन पाएंगे तभी हम अच्छे से बोल पाएंगे। दो थंब रूल है इसके बारे में मेरे दोस्त कि always speak to be understood, not just heard. हमेशा अगर किसी को सुन कुछ बोलते हैं तो ये ध्यान देना पड़ेगा कि लोगों को समझाने के लिए हम बोले कि मैं ये बात बोलना चाह रहा हूं, आपको ये समझना पड़ेगा और आपको ये बात पे भी भरोसा रखना होगा कि जो हम सुना रहे वो सुन रहा है या नहीं सुन रहा है। It is not just heard, हम सिर्फ सुनाने के लिए नहीं करना चाहते हैं। एंड दूसरा जो थंब रूल है, आपको ये समझना पड़ेगा कि आप कुछ भी सुन रहे हैं तो लोगों की बातों को अंडरस्टैंड कीजिए, समझिए, ना कि इस कान से सुनिए इस कान से निकालिए। तो मेरे दोस्त, अभी ये आज की podcast यहीं पे समाप्त करता हूं। Please like and subscribe my channel. Thank you so much.